भला AC में बैठना किसको पसंद नहीं होता लेकिन इस महामारी के दौर में क्या AC में बैठना सेफ है या सुरक्षित है तो इस वात को हम इस वीडियो में समझने की कोशिस करेंगे आज के समय में कोरोना से संक्रमित व्यक्ति आपको कहा मिल जाएगा इस बात का किसी को भी कोई अंदाजा नहीं होता है क्या ये संक्रमन AC में आने की वज़े से बढ़ सकता है या फिर उतना ही रहता है जितना की खुली हवा में अगर आप ऐसी जगह पर मौजूद है जहां पर AC नहीं है अगर वहां पर कोई कोरोना से संक्रमित व्यक्ति मौजूद है तो उस संक्रमित व्यक्ति से निखलने वाले करोना के ड्रॉपलेट एक जगह पर बैठ जाएंगे लेकिन अगर उसी जगे पर बंद कमरे में AC मौजूद हो AC की ठंडी हवा बहुत ही धीमी गती से चलती है जो की बहुत आसानी के साथ करोना के ड्रॉप लेट को हवा में मिक्स कर देगी जिससे की ये हमारे पास तक आसानी से पहुँच सकता है और ये करोना के ड्रॉप लेट हवा में मिक्स होकर आसानी से किसी को भी संक्रमित कर सकते हैं अगर आप इस समय में कार का उपियोग करते हैं तो कार के सीसो को थोड़ा खुला रखें और किसी भी दूसरे व्यक्ति के साथ AC का उपियोग ना करें भीड भाडवाले इलाकों में अपने कार के सीशे को पूरा बंद कर लें आपको मेरी जानकारी कैसी लगी कमेट बॉक्स में जरूर लिखेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेट कर दीजिए ऐसे और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे मिलते हैं किसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्का दोस्तों जैहिंद